चलिए सर, सबसे पहले एक टॉपिक है जहां पे पूछा गया है effective annualize return, annualize return, calculate holding period return and effective annualize return. आपने जब class स्टार्ट किया था तो उस टाइम पे एक पॉइंट हमने डिस्कस किया था class स्टार्ट करते टाइम पे। सर क्या करा था बताओ ना। हमने सबसे पहली class के अंदर स्टार्ट किया था सर हमने कि how to calculate HPR, holding period return, कैसे हम होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालेंगे। तो इसका फॉर्मूला लिखा था हमने होल्डिंग पीरियड रिटर्न का। साहब इसका फॉर्मूला हमने लिखा था होल्डिंग पीरियड रिटर्न का, that is हमारा फॉर्मूला था कि कोई भी इनकम हो जाए हमारा उसे लिख लो। और सर इनकम कैसे हो सकता है, या तो इंटरेस्ट से इनकम हो सकता है या डिविडेंड से हो सकता है। और प्लस कर दो इसमें, क्या प्लस कर दो सर, P1 जो मार्केट प्राइस है और माइनस P0, और डिवाइड किससे करो सर, डिवाइड करो आप इसको P0 से और इंटू 100 कर दो। और उस समय पे मैंने ये बात भी बताया था कि ये जो रिटर्न होता है ये एनुअल नहीं होता, ये टोटल रिटर्न होता है, जितने टाइम पीरियड के लिए आपने करा है ये टोटल रिटर्न है। तो that is not annual return. ये एनुअल रिटर्न है कि नहीं है, ये एनुअल रिटर्न है या नहीं है? तो जवाब है sir that is not a annual return, ये एनुअल रिटर्न नहीं है, ये पूरा है। तो सबसे पहले तो कहता है कैलकुलेट होल्डिंग पीरियड रिटर्न। आपने क्या करना है, होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल के दिखाना है। तो सर फॉर्मूला तो पहले से पता है, एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फिर हम एनुअलाइज पे आएंगे। सर क्या कहता है क्वेश्चन में, an investor want to zero coupon bond. अब जैसे जीरो कूपन बॉन्ड, और इसको हम दो तीन नाम से जानते हैं, एक होता है हमारा जीरो कूपन बॉन्ड, एक डीप डिस्काउंट बॉन्ड के भी नाम से जाना जाता है। तो हमेशा याद रखिएगा जब कभी भी जीरो कूपन बॉन्ड होता है तो इसके ऊपर कभी भी आपको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, नो इंटरेस्ट, कभी इंटरेस्ट नहीं मिलने वाला सर, नो इंटरेस्ट। इसका मतलब सर इस वाले क्वेश्चंस के अंदर देखा जाए तो इनकम का पोर्शन तो होगा ही नहीं, क्योंकि इनकम दो पार्ट में बटा होता है, या तो इंटरेस्ट या फिर आपका डिविडेंड। यहाँ पे बॉन्ड की बात चल रही है। वैल्यू जो है फेस वैल्यू उसका 100 रुपए है, there different maturity period as are. कहता है भैया बॉन्ड ए खरीदा जो कि 6 महीने में आपको पैसे मिल जाएंगे, लेकिन आपको अभी मिलेगा कितने का, 97 का। आपको मिलेगा कितने का सर, 97 रुपीज दो, और 6 महीने बाद आपको फेस वैल्यू पे मिल जाएगा। सर जीरो कूपन बॉन्ड क्या होता है, अभी फिलहाल आपको सस्ते में मिल जाता है और बाद में फिर ये आपको क्या करता है उसको महंगा करके, मतलब कि जैसे कि 100 वाले को 97 में दिया, बाद में आपको पूरे 100 रिटर्न कर देता है। जो बीच का डिफरेंस 3 रुपए है, इस 3 रुपए को आप इंटरेस्ट मानिए, जो मन करे आप मानिए, वो आपकी इच्छा है। तो अगर मैं ए का निकालू सर HPR, sir ए का निकालू HPR तो क्या होगा सर? सर HPR ए का निकालते हैं तो is equal to interest तो 0, प्लस हमारा सर 1 क्या होगा सर, 1 होगा हमारा 100 रुपये मिलेगा बाद में, माइनस 97 का हमने अभी खरीदा है P0, और डिवाइडेड बाय हम 97 रखेंगे और गुणा में 100 रखेंगे, इनटू में 100 रखेंगे। तो सर कितना आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा, कहाँ गया कैलकुलेटर, कितना आ जाएगा सर? आज जो बच्चे लाइव है एप्लीकेशन पे बताइएगा। मुस्कान, अगर कोई भी दिक्कत होती है न्यू वाले जो एप्लीकेशन पे है तो आप जरूर बताइएगा सर मैम सर ये दिक्कत हो रहा है नहीं हो रहा है, मैं मैम कह रहा हूँ तो बताएंगे। दिया ने जवाब दे दिया, हम बच्चों को भी करके दिखा दे दिया ने कैसे जवाब निकाला। दिया ने जवाब निकाला 3 डिवाइडेड बाय 97 इंटू में 100, यानी दिया ने बताया सर 3.927% निकाल लीजिए ये। अब बताओ ये जो रिटर्न निकाला है ये कितने टाइम का रिटर्न है, क्या पूरे साल का रिटर्न है? जवाब नहीं, आपने 6 महीने के लिए इन्वेस्टमेंट करा तो 6 महीने का रिटर्न है। ओके सर, ये कितने महीने का रिटर्न हो गया सर? 6 महीने का। चलो ठीक है सर। ऐसे ही बी का देखते हैं कौन बच्चा निकाल के बताएगा। बी के अंदर बोलता है कि भैया 95 का खरीदा 1 ईयर, अब एक ईयर के लिए तो जो इसका रिटर्न आएगा वो तो एनुअल ही आएगा, एक ईयर के लिए है 95 का, तो जीरो इंटरेस्ट तो मिलेगा नहीं, और आपका 100 रुपये वैल्यू था माइनस में 95, और क्या करोगे सर, डिवाइड किससे करोगे सर? डिवाइड भी 95 होगा ना, क्योंकि आपने P0 95 है ना, खरीदा तो 95 का ही ना आपने, तो 95 डिवाइडेड बाय सॉरी 5 डिवाइडेड बाय 95 into में 100, ये आ गया 5.263, ये हो गया हमारा इसका रिटर्न। ठीक है, अगला सी का भी बोला निकाल के दिखाओ। ओ my God, सी को इसने 16 ईयर तक होल्ड किया है और इसको 22 रुपए में मिल रहा है। 16 ईयर खरीदा कब था? 22 रुपए में इसने खरीदा था, और वापसी कितने मिलेंगे इसे? 100 रुपए। तो इसमें बहुत मोटा मुनाफा कमा लिया, 100 रुपए वापसी मिलेंगे, खरीदा 22 का था और डिवाइडेड बाय 22, तो कितने आ जाएंगे इंटू 100। तो अगर इसको सॉल्व करें तो 78 डिवाइडेड बाय 22 इंटू में 100, 354%, 354%, 5454 इसका ये रिटर्न आया। तो जो हमने ये तीनों निकाला है that is, ये हमारा क्या है सर, इसको हम क्या कहेंगे सर, इसको कहेंगे हम होल्डिंग पीरियड रिटर्न। सर इसमें कुछ भी मैंने नया नहीं सिखाया, ये सबके सारी की सारी चीजें ये पुराना है, सारी की सारी चीजें ये ओल्ड है, हमने कुछ भी न्यू नहीं सिखाया। और जितने भी नए बच्चे उन सभी को रिक्वेस्ट करता हूं कि वो सभी बच्चे पुरानी क्लासेस देखें और जल्दी जल्दी देखें। जो अगला चैप्टर है बिल्कुल सेम इसी के ऊपर बेस्ड है, बस कुछ एक एडवांस उसके अंदर आने वाला है, पूरा बेस्ड है, नहीं तो अगला चैप्टर भी समझ में नहीं आएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। चलिए सर, अब अगला क्वेश्चन कहता है इफेक्टिव एनुअलाइज रिटर्न, कहता है कि आप निकाल के दिखाओ, क्या निकाल के दिखाओ सर, इफेक्टिव annualise return, जिसको मैं EAR कहूंगा। ओके सर, ये निकाल के दिखाओ। इसका मतलब सर इसकी जरूरत क्यों आ पड़ी? इसकी जरूरत इसलिए आ पड़ी कि ये जितने भी रिटर्न दे रखे हैं साहब, ये सारे के सारे रिटर्न एनुअल नहीं है, वो जितने टाइम होल्डिंग रिटर्न बोल सकते हो, इसलिए तो हो गया होल्डिंग पीरियड रिटर्न। तो इसके लिए आपको एनुअलाइज रिटर्न के लिए आपको इन सभी को एनुअल में कन्वर्ट करना है। तो आपका एनुअलाइज रिटर्न कैसे निकालेंगे? EAR is equal to 1 plus में जो हमारा HPR है, यानी हमारा जो होल्डिंग पीरियड रिटर्न है HPR इसकी पावर 1/T और माइनस में 1। ये फॉर्मूला होता है हमारा। किसका फॉर्मूला है सर? जब कभी भी आप होल्डिंग पीरियड को कन्वर्ट करना चाहते हो एनुअलाइज रिटर्न में, तो ये फॉर्मूला अपनाई करते हैं। सर ऐसा फॉर्मूला पहले भी कहीं देखा है? बिल्कुल ऐसा फॉर्मूला हमने पहले भी देखा था, आपका रिस्क निकालते टाइम पे यूज किया था ऐसा फॉर्मूला, ठीक है ना सर। 3.09 है ए का, 3.09 है। ओके, मैंने कुछ ज्यादा लिख दिया है। यहाँ बच्चे कह रहे हैं 3.09 लिखो सर, 09 लिख दिया। लो जी, आपने कहा 09 लिखो, हमने 09 लिख दिया है। अब सर एनुअलाइज, अब सबसे पहले टी क्या है sir? T stand for time. यहाँ पे टी क्या है? टी सभी को पता है और बचपन से आप सीखते आए हो सर, टी तो टाइम ही होता है, तो टी फॉर टाइम। अब सर यहाँ पे पहले वाले ए वाले केस में टी क्या है? ए वाले केस में 6 मंथ है, तो आपका 6 बाय अगर हम 12 करें तो टी आएगा 1/2, और 1/2 को अगर हम देखते हैं तो और ज्यादा फैक्टर करें तो ये 0.5 आ जाएगा, एक तरीके से 0.5 आ जाएगा, या कह लो सॉरी टी को हम अगर इसको एनुअलाइज, अब दो चांस चीजें हैं हमारे पास, या तो चलो मैं ऐसे बताता हूं कैसे करेंगे। टी को करोगे तो इसको करना पड़ेगा 6 है तो आपका आ जाएगा 3 25 12 डिवाइडेड बाय 3 और इसका 12, तो चलिए सर ये आ जाएगा हमारा, मैं बता देता हूं फिर भी, ये आ जाएगा आपका 2। मैं अभी कर देता हूं, ठीक है, अभी करके दिखाऊंगा आपको कैसे ये कैसे कन्वर्ट होगा। मैं फॉर्मूले में पुट कर लूं क्या, तब मैं अच्छे से बता पाऊंगा। सर ए के लिए निकाल रहा हूं इफेक्टिव 1 प्लस HPR क्या है सर, इसको ऐसे लिख दें, ये परसेंटेज के टर्म्स में है तो इसको लिख देते हैं 0.0309, ठीक है। इसके ऊपर 1 डिवाइडेड बाय, अब उसने 6 बोला है तो 6/2, यानी 6/2 को अगर देखा जाए 6/12 तो कितना आएगा सर, 1/2 आएगा। इसको और सॉल्व करो तो कितना आ जाएगा 0.5। तो अगर इसको नीचे मैं 0.5 रखता हूं तो एक को अगर मैं 0.5 से डिवाइड करूं और माइनस में 1 माइनस 1 तो क्या बनता है सॉल्व करके सर 1.0309, ये तो इनको प्लस करके आ गया। इसको सॉल्व करो 1 डिवाइडेड बाय 0.5, यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा था, तो ये बन गया 2 और माइनस 1। ओके सर, इसका मतलब अब हमें एनुअलाइज रिटर्न मिल जाएगा। कैसे मिलेगा एनुअलाइज रिटर्न, इसको सॉल्व करेंगे 1.309 1.309 इंटू में, और ये आ गया हमारा इस पार्ट को सॉल्व करने का 1.7134 माइनस में 1, अब माइनस 1 कर दीजिए, that is आ गया हमारा सर, क्या आ गया सर, ये आ गया हमारा, हमें लगता है हमने कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दिया, इंटू में 100 71, कहीं ना कहीं एक पॉइंट यहाँ 0 0 आएगा, 0 3 आएगा, 0 3 आएगा, 0 3 3 डिवाइडेड बाय 100 0 3 0 3 ही ले आए हैं, 1.0309 ये आ गया। हमने यहाँ गड़बड़ कर दिया था, ये गड़बड़ कैलकुलेशन हो गया, ये आएगा 1.0627 मान लो, ठीक है। इसमें से माइनस क्या करना है 1, अगर इसमें से 1 माइनस कर दें that is हमारे पास क्या बचेगा सर 0.60627, और इसे परसेंटेज के टर्म्स में चाहिए तो 6.27% आ गया। सर ये किसका आंसर आया सर, एक आंसर आया। पहले यहां तक देखिए, बच्चों ने निकाल भी दिया। यहां तक बताइए किसी स्टूडेंट को 1% भी डाउट कि सर ये दिक्कत आ रही है कैसे करें, किसी को भी बताइए यहां तक डाउट है तो बताइए, फिर बी का निकाल के दिखाएंगे और फिर सी का निकाल के दिखाएंगे। यहां तक किसी बच्चे को डाउट, वंशिका ने सही जवाब दे दिया, मुस्कान आपका भी जवाब आना चाहिए, वंशिका का सही जवाब है, अदिति का सही जवाब है, चंचल का सही जवाब है, और आजा अरबाज ने भी सही जवाब दे दिया, यानी आपको एनुअलाइज रिटर्न आ गया। आज तनिष्का नहीं आई है, उसी ने पूछा था ये क्वेश्चन, आज वो प्रेजेंट ही नहीं है, चलो कोई बात नहीं, बाद में देख लेगी। अब बी की बात करते हैं सर, बी की बात करते हैं। बी सर, बी का क्या निकालना है सर, बी पॉइंट का निकालना है, आप इफेक्टिव एनुअलाइज रिटर्न निकालना है। क्या फॉर्मूला है सर, 1 प्लस में HPR, HPR मतलब रिटर्न को जोड़ दो और इसके ऊपर 1/T करो और -1 कर दो, क्योंकि जो प्लस किया माइनस करके इफेक्टिव रेट निकालना है ना, इफेक्टिव के लिए ये यूज हो जाता है। तो 1 प्लस में HPR क्या था सर सेकंड का, सेकंड का HPR 5.26, तो 0 पॉइंट में कर दूं इसको 263, तो मैं इसको कर दूं 0.05263, ठीक है। इसका अब सर यहाँ पे 12 महीने का था, तो 12 महीने का था, तो इसका B के लिए T, अगर मैं B के लिए T निकालूं, यहाँ पे मैंने इसके लिए निकाला, अगर B के लिए T निकालूं तो 12 बटे में 12, तो that is 1 ही होगा ना सर, 12 बटे में 12 that is 1 ही होगा ना। ये तो कहाँ गया सर, 12 बटे में 12 1 होगा, तो 1 डिवाइडेड बाय 1 ही रहेगा टाइम, -1, तो इसको कुछ नहीं होगा सर, सेम आंसर आ जाएगा। सब कुछ करोगे माइनस प्लस वगैरह करके इसको देखोगे तो आंसर यही आ जाएगा 5.263, क्योंकि पहले से ही वो जो रिटर्न दे रखा था ना आपको, ये पहले से ही एक साल का है, और हमें एनुलाइज का मतलब ही क्या होता है, एक साल का, और पहले से ही कितने टाइम का दे रखा है साहब, एक साल का दे रखा है, तो इसको कन्वर्ट भी करेंगे तो कितना आएगा, यही सेम आएगा। तो देख लो आप कन्वर्ट करके, मैंने सामने इसलिए करके दिखा दिया। ये बी पॉइंट का था हमारा आंसर, किसका था सर, बी पॉइंट का। चलिए साहब अब सर सी पॉइंट का एक बार निकाल के दिखा दो आप। सी पॉइंट का अगेन फॉर्मूला लगेंगे, effective annualise return is equal to 1 plus में HPR। Sir HPR क्या है, ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न, जो पहली class में सीखा था हमने। जो बच्चे नए हैं उनको पहली class देखनी पड़ेगी, डिवाइडेड बाय टी माइनस में 1। सर 1 प्लस में HPR, इसका तो बड़ा भयंकर HPR था, इसका बड़ा भयंकर HPR था, कितना, 354। अब इसको डिवाइड 100 कर देते हैं, 354.5454 डिवाइडेड बाय 100, ये आ गया 3.555 54 54 54, 3.5454 ये ले लिया जाए। 1 माइनस टी 1, तो ये कितने सालों के लिए था, -1, देख लेते हैं साल कितने, ओहो ये 16 ईयर के लिए है, 16 ईयर, 16 ईयर। तो इसको कैसे करोगे सर, कैसे करोगे, मंथ में है नहीं, तो ये आ जाएगा 1/16। अब आ गया सर पंगा, पंगा क्या आ गया सर, इसको कैसे सॉल्व करें, तो पहले भी हमने सीखा है, मैं फिर से लिख देता हूं। सबसे पहले आप क्या करोगे, 1 प्लस जो HPR है, HPR इसको प्लस कर लोगे पहले स्टेप में, स्टेप नंबर 1। नंबर 2, आप स्टेप नंबर 1 को आप रूट करोगे, कितने टाइम, 12 टाइम रूट करोगे, ठीक है सर। स्टेप नंबर 3, फिर आप क्या करोगे सर, इसमें से -1 करोगे। स्टेप नंबर 4, फिर क्या करना है सर, फिर डिवाइड करना है, किससे सर, टी से डिवाइड करना है, एन से डिवाइड करना है। स्टेप नंबर 5 क्या करोगे सर, फिर प्लस में 1 कर दोगे। स्टेप नंबर 6 सर अब क्या करोगे, इनटू और इक्वल टू आपको ये 12 टाइम प्रेस करना होता है। मैं एक करके दिखाता हूं, अभी आप समझ जाइएगा, ठीक है। पहले इन दोनों को, पहला स्टेप इन दोनों को जोड़िए, तो मैं जोड़ दूं तो इन दोनों को जोड़ने के बाद आ जाएगा 4.5454। तो अब इसे कैलकुलेटर पे लिख लीजिए, 4.5454 लिख लिया जी कैलकुलेटर पे। अब रूट को 12 बार प्रेस करना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। अब ध्यान रखिएगा हमने ये वाला स्टेप भी कर लिया, डन, ये भी। अब क्या कहता है, -1 कर दीजिए, -1 इक्वल टू -1 हो गया। अब क्या कहता है सर, ये भी कर लिया हमने। अब कहता है डिवाइड टी से कर दीजिए, टी कितना है 16, तो डिवाइड 16, ये लीजिए जी, ये भी आ गया। अब कहता है वापस +1 करिए, तो मैं क्या कर दूं, +1 प्लस हो गया, ठीक है सर, ये भी कर दिया। अब इक्वल टू और इंटू और इक्वल टू 12 टाइम, 1 हो गया, 2 हो गया, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ये आ गया हमारे पास। इस पूरे को सॉल्व किया, इस पूरे को अगर हम सॉल्व करें 1/16 माइनस 1, तो रिजल्ट इस पूरे का सॉल्यूशन, इसका सॉल्यूशन आया 1.0992, 1.0992। अब हमें क्या करना है सर, अब हमें इसमें से -1 कर देना है। तो -1 अगर कर दूं मैं इसमें से, तो सर ये आ गया हमारा is equal to 0.992। अब इसको एक और आगे भी जीरो है, ये रहा जीरो, परसेंटेज के टर्म्स में ले जाएं तो आंसर इस सर, इसका आंसर थोड़ा सा गलत है बुक में, तो उसको ठीक कर लीजिएगा। आंसर हमारा ये बिल्कुल एकदम सही आंसर है एनुअलाइज, बुक के अंदर शायद गलत हो सकता है इसका आंसर। आपका आंसर ये आ गया और ये हमारा इफेक्टिव रेट आ गया है सर। ये क्या आ गया सर, इफेक्टिव रेट आ गया है। अब मुझे पता नहीं, शायद मैंने देखा तो था कि बुक के अंदर ये गलत करा हुआ था, मैं बता देता हूँ गलत आंसर है सही है। जिन बच्चों के पास होगा बुक, बुक में देख लेंगे। क्वेश्चन कौन सा है सर ये पता नहीं था तो टेबल वाला, देख लेते हैं सही है या गलत है। ये पहले ही क्वेश्चन था, हाँ 6.24 लिख रखा है, इसको काट के आप ये कर देंगे, ठीक है ना। 6.24 लिख रखा है, काट के आप ये कर देंगे, हाँ ठीक है ना। आप इसको ठीक कर लीजिएगा, वो कुछ भी एरर रहा होगा ये कह नहीं सकते, इसका सॉल्यूशन यही होगा करेक्ट आंसर। देखो इसको मैंने भी किया इसी फॉर्मेट में से और आप सभी बच्चों ने भी किया, तो आपका भी आंसर यही आया और सॉल्यूशन यही करना था, तो यानी बुक के अंदर एरर रहा होगा, ये हो गया। तो सर अभी क्या सीखा हमने, सर अभी सीखा हमने इसके अंदर EAR निकालना, सर EAR निकालना यानी इफेक्टिव एनुअल रेट। तो इसका चलिए इससे पहले फॉर्मूला लिखा जाए, अब लिखा जाए इसका फॉर्मूला ताकि आपको याद रहे। Sir effected Annual return, effective annual return, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे EAR। और सर ये चैप्टर ना अभी हमारा बेसिक है, अगला जो आपके एग्जाम में आएगा वो थोड़ा एडवांस पे है। EAR क्या होता है, 1 प्लस में HPR। मैंने जितने फॉर्मूले लिखवाए हैं डिवाइडेड बाय T minus 1, ये फॉर्मूला होता है हमारा इसका। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। प्लीज़ आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्मूला यूज़ होता है, तो आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि आप ना प्लीज़ एक काम ज़रूर करें कि जितने भी फॉर्मूलाज हैं वो एक पेज पे उतार लें अच्छे से, ठीक है ना, बिल्कुल सुंदर सुंदर राइटिंग में सारे फॉर्मूले को, ताकि अच्छा रहे। यस सर मिस्टेक है बुक में, ओके। चंचल ने भी बोल दिया सर सही कह रहे हो, मिस्टेक है।